नमस्कार दिन्बर की ताज़ा अपडेट्स के साथ स्वागत है आप सभी का S.E.C.N. निज़र डालते हैं आज की सुर्खियों पर आधित्यपूर में बेक आफ अपराधियों ने एक युवक पर चलाई ताबर तोर बोलिया पुलिस मामले की तफ्तीश में जुटी पर नाले का पानी आने से रांगी हो रहे परेशान नाले के गंदे पानी से हो रहा जल जमाव परशेद्पूर में बढ़ रहा चोरों का आतंग बिरसानगर के एक घर में बुई चोडी आनंद फानन में सुभास को टीय में चले जाया गया जहां उसकी हालक चिंता जनक बनी हुई है मिली जानकारी के अनुसार अपरादियों ने सुभास को तीन गोली मारी है मंगलवार की सुभा सुभास अपने घर के पास बने सामुदाई घववन के पास टहल रहा था इसी दोरान पैदल पहुंचे आधा दरजन अपरादियों ने सुभास पर अंधा दून फाइरिंग कर दी गोली सुभास के कंदे में लगी है मौके से चार खोका बरामत किया गया सुचना मिलते ही आधुति पुर्थाना पुलिस मामले की तफ्तिश में जुट गई है बताया जारा है कि सुभास कृष्णा गोभ भत्यकान का गवा बताया कि वह पहले भी मामले की शिकायत कर चुके है इसको कंपनी जो है बहुत तारा काम किया यहां है अथनी है कि काम नहीं किया बार बार हम लोग इसके लिए अवेधन दिये हैं बराबर भिरोद करते रहें संसल मीडिया के माध्यम से अब दो मेना से यह हाल कर साथ में जो इतना बुरा हाल है इसमध्धान नहीं होने हो लगा भी जा के लिँ हमस्धान सो चलती लगा तो इतना गंडगी पानी जा रहे हैं यहां से कलते जू है hear यहां कर लोग जो है देली हम मारे पास आकर के बोलते हैं आप इसमें पहल कीजिए आज हम लोग नगर उपाई नगरायुक साब से भी मिले है कि इस्टुकुमार जी से भी तो उन्होंने भी अस्वासन दिया कि उनका समधान कराएंगे करके नमशेपूर में एक बार फिर चो ने घटना को अंजाम दिया देवेंदर सिंग अपना इलाज कराने के लिए पिछले चार महीने से परिवार के साथ दिली गए हुए हैं जबकि घर की रखवाली के लिए पडोस के रहने वाले रामकृष्ण राव को जिम्मेदारी दी गई उसने बताया कि बीती रात दो ब पॉक्स का सामान बिक्रा पड़ा हुआ था इंवर्टर बाहर रखा हुआ था इसके बाद उन्होंने बिर्सानगर थाना को सूचना दी पुलिस ने पहुंचने के बाद घर सहित आसपास के चेत्र की जाचकी जहां पाया की चोर घर के पीछे की दिवार फांद कर पाइप क पाद की चोरी हुई है फिलार पुलिस सीटीवी के सहयोग से चोर को पकड़ने का प्रयास कर रही है तो रात को पुर्णे दो बज़े देसिंग का पोसा जो आए फोन किया कि अंकल नीचे में जो आए और दोड़ो लड़का है नीचे में तो मैं लगा क्या हो गिए नीज ह अजना में विकार के वा जोने खड़ाता उमर्य क्या हुआ अंकल जल्दी है जल्दी है अमरेक वार इंवेटर देखे राजा ने क्या लगता है नहीं थीक है पारा इच्छाए लकाने तो प्रांशे का किए गिज्य से जाकने देखे वर प्रवाजर तो ताब गुचा पॉलिस ने देखा, पिर बहार जब निकाल के देखा, तो एक समिंट का बोरा में, इतना बड़ा-बड़ा कटर, दोट और राज, उसमें रखा हुआ है, तो बहार की चोटा हुआ है, वो लेके चोड़ा किया है, उसका बात में सुलवांगा आएंगे बोरा। राजे के पंचायद सचिव ग्रेट पे बढ़ाने की मांग कर रहे हैं, उनकी मांग लेकि उनका ग्रेट पे 2000 से बढ़ा कर 2400 कर दिया जाएंगे 50% पंचायद सचीवों को BPRO के पद पर प्रमोशन देने की भी मांग है इस मांग को लेकर प्रदेश भर के पंचायद सचीव हर्ताल पर है पुर्वी जीबुंग जिले के सारे पंचायद सचीव हर्ताल पर चले गए है साथ्ची में DC Office के सामने पंचायत सचीवों ने धर्णा प्रदर्शन भी किया करने प्राप्त नहीं किया हम लोग को तब तक हम लोग ऑनिश्य के लें होलताल पर रहेंगे मैं अभी राजनीती में बच्ची हूँ और अभी बहुत कुछ सीखना बागी है मुझे एक लंबे समय तक जारकन की राजनीती के भिशमे पितामा चंपाई दादा के साथ में काम करने का अवसर प्राप्त हुआ है जहां मैंने राजनीती के कई गुन उनसे सीखे हैं हमारा संबन एक परिवार की तरह है और उन पर टिपनी करने के लिए अभी मैं बहुत छोटी हूँ समय इंसान को बहुत कुछ सिखा देता है जहां हमने कुछ दिन पहले लोग सबा चुनाओं के दौरान कई नेताओं को नई विचारधारा के साथ जुटे हुए देखा है मगर उन नेताओं को जनता ने नकार दिया है अब चंपाई दादा एक नए विचारधारा के साथ अपनी एक नई पारिक की शुरुआत करने जा रहे हैं जहां दादा की नई पारिक का फ्रैसला जनता करेगी बड़े बड़े पुरे देश में अलग-अलग उधारन कई सारे हैं कि लोग काफी कॉंट्रिब्यूट करते हैं सुसाइटी को दस साल पंदरा साल कॉंट्रिब्यूट करने के बाद और यहां जारकर्ण में भी ऐसी स्थिति आप लोग पूरू में भी देखें ऐसा बहुत सारा उधारन है कि काफी अच्छा मतलब कॉंट्रिब्यूशन के बाद भी अगर दल बदल करने के बाद भी उस तरह का रिजर्ट नहीं आ पाए हैं जो हमने देखा है सीखा है हम तो अभी सीखी रहे हैं ना हम तो नए नए पॉलिटिक्स में आये फरस्ट टाइम में मिले हैं तो हम तो यह देख रहे हैं जो के साथ मिल जाते हैं तो हम वो अमबा नहीं हम नहीं हम नहीं अमबा जमशेट पॉर सुनारी एरपोर्ट से लापता प्लेन जिसमें दो पाइलिट की जान गई एक रहस से बन गया था पिछले छे दिन से लापता प्लेन को आखिरकार भारतिय नौसेना ने चांडिल डैम के के इंदल से शात्वे दिन खोच निकाला पहले दो पाइलिट का एक एकर शौमिला फिर लगतार प्रेश हुए प्लेन की तलाश जारी थी लेकिन भारतिय नौसेना की कड़ी मैनत रंग लाई और साथवे दिन प्लेन को खोच निकाला गया भारतिय नौसेना की टेकनिकल ट प्रवेटिंग के द्वारा यह आपरेशन किया गया अस्थानी प्रसासों के तरुप से काफी स्वयोग मिला पिछले वीज तारीख को यह एरकाफ प्रभटना कर ठो दिया था और यह देन में गिरा था और यहां के जो अस्थानी लोग थे तुछ लोगों ने जो देखा था रुप की जनकारी का उंसार सर्च शुरू हुआ और दो दिन के बाद हमको फाइलेट गेव वान और तू भर्ट अपाए गये फ्लोटिंग होने के बाद और उसके बाद से इस एरकाफ का लोकेशन सर्च करना सुरू किया गया हमारे जो सर्वे टीम है उन्होंने सर्च करना सुरू किया दो जिन तक को पता नहीं चला लेकिन तीसरे दिन इसकी काम्यावी मिली एरकाफ का लोकेशन मिला और उसके बाद इसको रिकवरी करकर के आज वापस जट्टी तक लेके आये हैं विस्टुपुर के अलगोर वोटल में हर्यारी पीज मिलन का आयोजन भव्य तरीके से किया गया जिसका आयोजन श्रीमती देविका सिंग चेर परसन सेंट्रल वूमन वरकर्स कमीटी इंटेक के द्वारा किया दिया इस आयोजन में समाच की महिलाओं ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया कारिक्रम का मुख्य उदेश्य भारती सांस्कृतिक धरोहर को संजोते हुए महिलाओं को एक मंच प्रदान करना था जहां वे अपनी प्रतिभाओं का प्रदर्शन कर सके और आपसी मेल जोल बढ़ा सके कारिक्रम की शुरुआत परंपरागत पूजा अर्चना से हुई जिसमें सरी महिलाओं ने उत्साह पूर्वक भाग लिया इसके बाद सांस्कृतिक कारिक्रमों की धूम मच गई डित्य संगीत और थाली सजावट की प्रतियोगिताएं आयोजन का मुख्या आकर्शन रही महिलाओं ने सजी धजी थालियों में अपनी रचनात मक्ता का प्रदर्शन किया वहीं डित्य और संगीत के माध्यम से अपनी कला का परिचय दिया इस अवसर पर मुख्य अतिति के रूप में पारूल सिंग स्टी और जमशेटपूर ने शिरकत की जबकि सम्मानी अतिति के रूप में कंचन सिंग लाइन्स कलब उपस्तित रही अन्य अतितियों में नूर जहां खान वार्सी, भारते सिंग, उशा सिंग, गयत्रिदास, मंजू सिंग, रिंकुर रॉय, सुजाता सिंग और शशी आचारे का नाम प्रमुख रूप से शामल था मैं देवी चासी, समास्तिरी महिलाओं को एक सात्री के चलने वाली, आज हम लोग हर्याली कीज मना है, तुकि हम लोग बहुत, जितमी महिलाओं यहां बैठे हैं, सब कुछ रूप सार्व करते हैं, कोई हैं कोई अकट्रि में हैं, कही नमुच्पूर में हैं, कोई आफिस म मुझे लगा कि इस सब्सक्राइब करने चाहिए, और पूरे शेहर में एक महिला से मैं देखे थी, बहुत सार्वार मेलाओं हो रहा था, मुझे लगा कि सावार मेलाओं इतना हो गया, अब 6 को 30 हैं, तो क्यों ना हम लोग सो अशा एक 300 मना गया हैं, यह सोचके मैं अपने स अब तक के लिए, सब्सक्राइब के साथ हर्यारी के जूसरों आज यहां पर आज के इस पुरेजिन में बस इतना ही हम फिर हाजर होंगे कुछ और नहीं कबरों के साथ, तब तक के लिए S.C.N. News की पूरी टीम की और से मुझे भीजाई जादत ममस्काब झाल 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 झाल